Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ कि किस तरह से आप माइक्रोवेव में तिली और मूंगफली को बहुत ही अच्छी तरीके से और आसान तरीके से भून सकते हैं। क्योंकि विंटर का सीज़न है, बहुत सारी चीज़ें हम मूंगफली और तिली से बनाते हैं, जैसे मूंगफली की चिक्की है, तिली के लड्डू है। लेकिन इन सारी चीज़ों का टेस्ट डिपेंड करता है कि आपकी जो मूँगफली और तिली है वो किस तरह से भुंजी हुई है। अच्छी तरह से भुंजी होती है तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। गैस पर हम कितने भी कोशिश करते हैं तो हम जब भी इनको भूनते हैं तो कुछ ना कुछ थोड़े से जलने की या उसमें थोड़े से कालापन आ जाता है, तो फिर वो टेस्ट में अच्छा नहीं लगता है। लेकिन यदि आपके पास माइक्रोवेव है तो आप इसे बहुत ही अच्छी तरीके से भून सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने ले ली है यहाँ पर तिली। तो यहाँ पर जो मैंने तिली ली है वो 300 ग्राम तिली ली है और अब मैंने ले लिया है कांच का बोल और मैं इसमें तिली को डाल दूँगी। तो यहाँ पर क्वांटिटी का बहुत ध्यान रखना है, जैसे कि मैंने 300 ग्राम ली है तो जितना टाइम मैं दिखा रही हूँ उतने टाइम में आपकी तिली भुन जाएगी। लेकिन यदि आपकी तिली कम है तो आपको थोड़ा सा कम टाइम लगेगा, एक से डेढ़ मिनट का आपको कम टाइम लगेगा। तो आप चेक करके एक बार देख लीजिए कि आपकी भुंज गई है कि नहीं, कि जल तो नहीं रही है। तो अब मैंने रख दिया है तिली को और अब इसका हम टाइम और मोड सेट करेंगे। तो हम भूंजेंगे इसे माइक्रोवेव के माइक्रो मोड में। तो यहाँ पर आ गया है हमारा, देखिए माइक्रो मोड 900 what. Start की बटन को दो बार टैप किया और पाँच मिनट का टाइम सेट कर दिया। तो ये आ गया, देख सकते हैं आप स्क्रीन पे पाँच मिनट का टाइम। स्टार्ट की बटन को टैप किया। आफ्टर फाइव मिनट्स हमें इसे एक बार चलाना है, क्योंकि जो माइक्रोवेव की हीट होती है वो बीच में ज़्यादा होती है, साइड में कम होती है, इसलिए हमें इसे चलाना रहता है। यदि आप इसे नहीं चलाएंगे और एक साथ टेन मिनट का टाइम सेट कर देंगे तो जो हमारी तिली है वो बीच में काली हो जाएगी और साइड से वो थोड़ी सी कच्ची रह जाएगी। इसीलिए इसे हम पहले पाँच मिनट का टाइम सेट करते हैं और इसे पहले अब इसे अच्छी तरह से चला देते हैं, जिससे जो साइड वाली जो जो है तिली है वो भी बीच में अच्छी तरह से आ जाएगी। ये देखिए तिली को मैंने अच्छी तरह से चला दिया है। अब हम करेंगे डोर को बंद और अब हम इससे इसका फिर से माइक्रोवेव का माइक्रो मोड सेट करेंगे 900 वाट और पाँच मिनट का टाइम सेट कर देंगे। देखिए, और स्टार्ट के बटन को टैप किया। दो से ढाई मिनट के जब हो जाएगा तो एक बार हमें इसे फिर से चला देना है। तो जैसे ही हमारा दो से ढाई मिनट भूनते हुए हो जाएगा उसके बाद हम डोर को खोलेंगे और इसे फिर से चला देंगे। ये देखिए ढाई मिनट हो चुका है। स्टॉप के बटन को टैप किया और अब हम इसे फिर से खोलेंगे और फिर से इसको एक बार चला देंगे। चलाना ज़रूरी है, नहीं तो ये जल जाएगी, बीच में काली काली हो जाती है। एक दो एक दो बार चलाना रहता है वैसे आपको। स्टार्ट के बटन को टैप किया तो बस ढाई मिनट के बाद हमारी जो तिली है वो अच्छी तरह से भुन जाएगी। टोटल इसे टेन मिनट लगते हैं और टेन मिनट के अंदर ही हमारी जो तिली है बहुत ही अच्छी तरह से भुन जाती है। और इसको मैं अभी आपको दिखाऊंगी, इसका बहुत जो कलर होता है बहुत ही प्यारा आता है और इससे फिर हम कोई भी चीज़ें बनाते हैं ना तो उसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए दस मिनट के अंदर हमारी जो तिली है वो भून चुकी है। तो आप इसका कलर भी देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। अभी ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है।
इस तरह से देखिए मैं पूरा दिखा देती हूँ कितनी अच्छी तरह से भुन चुकी है। और इसका एक दाना भी आप इसे दबा के देखेंगे ना तो बहुत अच्छा सा भूंजने की आता है ना, एक तरह से फूटने लगती है। यही देखिए इस तरह से करते हैं तो ये फूटने लगती है, मतलब जो हमारी तिली है बहुत अच्छी तरह से भुन चुकी है। अब हम इस तिली को एक अलग बर्तन में निकाल देते हैं, क्योंकि अब हम मूंगफली को भी भूनना सिखा देते हैं, क्योंकि तिली और मूंगफली से ही हमें <laughs> बहुत सारी डिशेस बनती हैं विंटर में। तो अब हम ले लेते हैं मूंगफली। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ सौ ग्राम मूंगफली ली है। तो यहाँ पर भी आपको वेट का बहुत ध्यान रखना है। डेढ़ सौ ग्राम मूंगफली के लिए जितना टाइम मैं दिखाऊंगी उतने टाइम में ये भुन जाएगी, लेकिन यदि आपकी मूंगफली कम है तो आपको थोड़ा कम टाइम लगेगा, एक से दो मिनट का आपका कम टाइम लगता है इससे कम मूंगफली के लिए। तो अब मैंने रख दिया है मूंगफली। अब हम इसका टाइम सेट करेंगे मोड, तो 900 वॉट माइक्रोवेव का माइक्रो मोड 900 वॉट और टाइम सेट करेंगे 7 मिनट्स का। स्टार्ट के बटन को टैप किया। आफ्टर 5 मिनट्स हम इसे चला देंगे। इसमें भी वही बात होती है क्योंकि बीच में हीट होती है तो जो बीच वाली मूंगफली भुनने लगती है, साइड वाली थोड़ी सी रह जाती हैं। तो हमें आफ्टर 5 मिनट्स से थोड़ा चला देना है जिससे कि साइड वाली मूंगफली भी अच्छी तरह से भुन जाए। तो ये देखिए 5 मिनट करीब हो चुके हैं इसे भूनते हुए। जैसे ही 2 मिनट लेफ्ट बचेंगे मैं इसे स्टॉप करूँगी। ये देखिए 2 मिनट लेफ्ट बचे हुए हैं, तो अब मैं इसको चला देती हूँ। 5 मिनट में ही मूंगफली का जो छिलका है वो निकलने लगता है, लेकिन इसकी जो थोड़ी सी आ, कच्ची रहती हैं, छिलका तो निकलने लगता है लेकिन थोड़ी सी कच्ची रहती हैं, तो इसे हम 2 मिनट का टाइम और, और इसे दे देंगे। तो टोटल 7 मिनट्स में हमारी जो मूंगफली है वो भुन जाएगी। तो वेट का बहुत ध्यान रखना है क्योंकि अगर आप कम मूंगफली रखेंगे तो टाइम कम लगेगा। तो ये देखिए बस टाइम होने वाला है। तो यदि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और कुछ भी यदि आपको दिक्कत होती है माइक्रोवेव से संबंधित तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। ये देखिए पूरा टाइम हो चुका था और हमारी जो मूंगफली है बहुत ही अच्छी तरह से भुन चुकी है। बहुत ही किड़किड़ की आवाज़ आ रही थी मूंगफली भूनने की, उससे समझ में आ जाता है कि हाँ हमारी जो मूंगफली है वो भुन भुन चुकी है अच्छी तरह से। ये देखिए पास से भी दिखा देती हूँ मैं किस तरह से मूंगफली हमारी भुन चुकी है। अभी मैं आप लोग को इसको निकाल के भी दिखा देती हूँ। और इसका देखिए इसका छिलका कितनी आसान तरीके से निकल रहा है। अभी ये गर्म है, जब ये ठंडा हो जाए तो अब इनका छिलका बहुत ही अच्छी तरह से निकल जाता है। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से भुन चुकी है। तो आप इससे कुछ भी डिश बनाएंगे तो जो डिश होगी आपकी बहुत ही टेस्टी बनने वाली है, क्योंकि हर चीज़ इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से और परफेक्ट तरीके से भुनती है। कहीं पे इसमें आप देख सकते हैं कहीं पर इसमें कालापन भी नहीं आया है और हर मूंगफली का जो छिलका है कितनी अच्छी तरह से निकल रहा है। तो आज की वीडियो यहीं तक था। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि लाइक जब आप करते हैं तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर। जब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much watching my video.